एक चरका रैखिक समीकरण लीनियन एक्वेशन इन वन वेरियेबल बच्चों, हम किसी भी संख्या वेंजग को कई तरीकों से वेक्ट कर सकते हैं जैसे यदि हम एक संख्या वेंजग आठ लें यदि हम घटाने की संक्रिया का प्रयोग करें तो 9 रिन एक लिखा जा सकता है गुणा के प्रयोग से 2 गुणी 4 और भाग के प्रयोग से 16 बटे 2 लिख सकते हैं इसके अलावा यदि हम मिश्रत संक्रियाओं का प्रयोग करें तो हम कह सकते हैं 7 गुणी 2 रिंड 6 या 30 बटे 3 रिंड 2 क्या इसी तरह से 5 X को भी अलग-अलग धंग से व्यक्त कर सकते हैं आईए देखते हैं हम 5 X को 2 X धन 3 X लिख सकते हैं हम इसे 7 X रिंड 2 X लिख सकते हैं इसी प्रकार 10 X बटे 2 भी लिख सकते हैं 5 X के कुछ और भी रूप सोच कर लिखें अरे देखो बच्चों ये दो साथी क्या बात कर रहे हैं आईए सुनते हैं नेहा मैंने 5 X के कई नए रूप बना हैं जैसे 3 X गुणी 2 X और 4 X गुणी 1 नहीं राजू ये तो ठीक नहीं है क्योंकि 3 X गुणी 2 X तो 6 X का वर्ग होता है और 4 X गुणी 1 X तो 4 X का वर्ग होता है आपको क्या लगता है? कौन सही है? तो बच्चों हमने यह देखा कि संख्याओं की तरह बिजी वेंजिकों को अलग-अलग संक्रियाओं द्वारा विभिन तरीकों से दर्शा सकते है इसमें हमें वेंजिकों की संक्रियाओं के नियमों का ध्यान रखना होगा करके देखें अब आप भी अन्य बिजी वेंजिक लेकर उन्हें अलग-अलग तरीकों द्वारा दर्शाईए एक चरका समीकरण Question in one variable जी तू मेरे जेब में पाच एक जैसे सिक्के है क्या तुम बता सकते हो मेरे पास कितने पैसे है कैसे बता हूँ सिक्के निकालो तो बता सकता हूँ रिंकू अगर तुम्हारे पास एक रूपे के सिक्के है तो तुम्हारे जेब में पाच रूपे है और अगर दो रुपे के सिक्के हैं तो 10 रुपे हैं, मतलब तुम्हारे पास 5X रुपे हैं मेरे जेब में 25 रुपे हैं, क्या आप तुम बता सकते हो मेरे पास कितने पैसे हैं? अब यहाँ असान है चुकि 5X रुपए है तो 5X बराबर 25 इसमें मैं X बराबर 1, 2, 5, 10 रख कर देखूंगा X के जिसमान के लिए दोनों और मान समान आएंगे वही तुम्हारे सिक्को की कीमत होगी तो बच्चों आपने देखा कि गणिती समीकरण हमारे दैनिक जीवन में कैसे यूज होता है आईए हम भी दो संख्याएं सोचते हैं जैसे 9 और 21 कोई भी और 10 से छोटी दो संख्याएं लेते हैं और 4 संक्रियाओं का उप्योग कर इनमें संबंध बनाते हैं पहला 9 के दुगुने में 3 जोडने पर 21 मिलता है इसे हम गणिती रूप में लिखेंगे 9 गुणित 2 धन 3 बराबर 21 दूसरा 9 के तिगुने में से 6 घटाने पर 21 मिलता है इसे भी हम गणिती रूप में लिखेंगे 9 गुणित 3 रिन 6 बराबर 21 तीसरा, 21 में 7 का भाग दे कर 6 जोडने पर 9 मिलता है गणिती रूप में 21 बटे 7, धन 6 बराबर 9 चौथा, 21 में से 3 घटा कर 2 का भाग देने पर 9 मिलेगा अर्थाथ, 21 रिंट 3, पूरे के बटे 2 बराबर 9 इस प्रकार आप भी 9 एकिस के बीच में विभिन्न संक्रियाओं वसंख्याओं का काम में लेकर समीकरण संबंध बनाने के लिए 5 और कथन बनाईए यह तो स्पष्ट है कि यह किनी भी 2 संख्याओं के साथ किया जा सकता है करके देखें इन में से प्रत्यक के लिए तीन तीन संबंध बनाईए पहला दो वब 5 के लिए दूसरा ग्यारा वब 25 के लिए और तीसरा चालिस वब 123 के लिए अब इन कतनों को देखें पहला राजु की आयू 9 वर्ष एवं उसकी मा की आयू 35 वर्ष है दूसरा कक्षा 4 में 25 बच्चे एवं कक्षा 9 में 45 बच्चे हैं तीसरा रीमा के पास 10 रुपे एवं मीरा के पास 7 रुपे हैं इन में से प्रत्यक में हम कुछ संबंध ढून सकते हैं जैसे राजु की मा और उसकी आयू का योग 44 वर्ष है राजु की आयू धन मा की आयू बराबर 45 वर्ष कक्षा 9 में बच्चे रिंड कक्षा 4 में बच्चे बराबर 20 ऐसी सभी परिस्थितियों के लिए कई संबंध बन सकते हैं प्रत्यक के लिए आप भी 3-3 ऐसे संबंध बनाएं चलो बच्चो अब हम एक चरके समीकरण को हल करना सीखते हैं अरे इसके पहले ज़र सुन ले रमोला और मालिनी क्या बात कर रहे हैं मालिनी मैंने मन में एक संख्या सोची है जो 25 की दुगने से 5 कम है बताओ वह संख्या क्या है? रमोला यदि वह संख्या 25 की दुगनी यानि 50 अब 50 में 5 कम यानि 50 रिन 5 बराबर 45 तो तुमने जो संख्या सोची है वह 45 होगी आईए एक उधारन देखें 5 किसी संख्या से 10 कम है तब उसका समीकरण x रिन 10 बराबर 5 होगा जबकि हमने यह माना कि वह संख्या x है करके देखें पहला 4 किसी संख्या से 2 कम है 8 और किसी संख्या का योग 12 है िल्दया एिल्दया